हाई, वेलकम टू, लेट्स गु एडवे dieta और आज मैं हूं हिमाचल praवडेस में और इस ज्टिशटीC का नाम है काँड़ा और आज हम जाने वाले हैं नूर्पूर फोर्ट चलिए जानते हैं इस फोर्ट के बारे में और विजिट करते हैं इसकी क्या इतहास है इसके बारे में क्या जानना है क्या नहीं आईए देखते हैं इस फोर्ट में निकलते हैं सो नूरफूर फोर्ट जाने के लिए आपको पठान कोट से 24 किलोमेटर दूर पड़ता है नूरफूर और मैं जो निकला हूँ मैं निकला हूँ अभी जसूर से एक रिलेटिव के यहां पर आज नाइट मनेस टे किया था और यह है व्यू कार के साइड डोर के विल्डो से और अभी हम क्रॉस कर रहे हैं जसूर को अब थमली तेरी में पहुंचने वाले हैं नूरफूर एंड एक्स्प्लोर करते हैं उस फोर्ट को जानते हैं उस फोर्ट के बारे में तो यह है फ्रंट लुक नूरपूर फोर्ड का अब यह मैं इसके अंदर एंटर करने वाले अजस्थ हम यह वे गाडी पार्क की है आप यह आउटर और फ्रंट लुक अब केट का लुक देख सकते हो यह मैं एंटर करते हो यह अंदर इस अब हम लोग नूर्पूर फोर्ड के अंदर हैं हमने गेट से अल्टर किया और जैसे कि हम लोग नूर्प को देख रहे हैं का अब थोड़ा सा खंडर डाइप का है वहुत सारी चीजे चेंजी सोची है यह बहुत बड़ा प्रेंड हैं और यह सब कुछ यहां पर एक वार्वन वाइस स्कूल है दूर्पूर नूर्पूर फोर्ड के अंदर जिसको ग्यारवी सदी में बनाये गया था विद्धी इंडिन कंपनी के बाद इसको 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 ग्यारवी सदी में बनाये गया था आप आर्टवर्क को देख सकते हो कि 11 संचुरी में किस टाइब का आर्टवर्क था यह कुछ फूटेज है उस नूर्पूर फोर्ड के बचे हुए कुछ चोटे-मूटे पिलर्स में से सो लास्ट इस सामराज्य पर इस फोर्ड पर जो हकुमत करने वाला इंसान था वो लास्ट था आपका बेसिकली राजा जस्वन सिंग पठानिया था नूर्पूर उसके बाद यह आप कभी भी अपना एक टाइम निकालकर से अगर आप पढ़ी पठान कोट यहां कभी धरम शाला कि ऐसे जगह पर घूमने आओ तो आप एक दो घंटा निकालकर इस खूब सूरत वीव को आप देख सकते हो इसको हमने बीसिकली अभी हम नाम दिया है नूर्पूर फोर्ट इसका नाम धमेरी टू नूरपूर कैसे बना 1570 के आजपास क्वी नूर जहां के आने के बाद इस लीजेंड जगह का नाम बना नूरपूर फोर्ट जो की पहले था सेंपली धामरी फोर्ट जो अभी हमने एक्सपोर किया नूरपूर फोर्ट को इसके बार में जो भी नूलेज था मैंने अपकी सांथ शेयर किया हमारा जो चैनल है बेसिकली वह एडवेंचर स्पोर्ट, टूरिजिम, हिस्टोरिकल टूरियम इन सब्सक्राइब एक्सपोर करता है अभी रीसेंटी म उद्ज भूडिंग के लिए या फिर कोकी रेस्टोरांट लेजब कोई एडवेंचर स्पोर्ट लैस्टोरिम सेंटर बढ़ावा देने के लिए या आप उस चीज को अफडेट के लिए को चैज तो आपको जानकरी के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और प्लीज फोलो किजिए मैं हूँ आपका होस्ट युदिश्रे बंडल